दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel VA Technical में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि अपने फ़ोटो को jpg में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों अपने इमेज को jpg में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, आइए इस वीडियो में जानते हैं। दोस्तों आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे जो भी वीडियो हम बनाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल क्रोम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। आपका गूगल क्रोम कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है गूगल डॉट कॉम। दोस्तों आपको गूगल डॉट कॉम टाइप करने के बाद आपको सर्च कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद आपको जूम कर लेना है और आपको सर्च बार में टाइप करना है इमेज टू jpg. दोस्तों हम टाइप कर देते हैं। दोस्तों आपको टाइप करना है इमेज टू jpg. इतना टाइप करने के बाद आपको इमेज टू jpg वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद आपको दूसरे नंबर पर इमेज कन्वर्टर टू jpg वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप जिस फोटो को, जिस इमेज को jpg में कन्वर्ट करना चाहते हैं उस फोटो को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के लिए आपको चूज फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपकी गैलरी ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप जिस भी फ़ोटो को jpg में कन्वर्ट करना चाहते हैं उस फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों हम सिलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद आपको स्टार्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों आपको स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका इमेज, आपका फ़ोटो jpg में कन्वर्ट हो जाएगा। दोस्तों उसे डाउनलोड करने के लिए आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है तो आपका फ़ोटो डाउनलोड हो जाएगा, आपका इमेज डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा फ़ोटो डाउनलोड हो गया है। दोस्तों आपको हम दिखा देते हैं, आपको ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा इमेज jpg में कन्वर्ट हो गया है। दोस्तों आप इसी तरह से बहुत ही आसानी से किसी भी फ़ोटो को आप jpg में कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और अगर यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।